वेलकम फ्रेंज, हलका फुलका भूख लगी हो और खाने का मन करे कुछ चटपटा, तो आज मैं बनाऊंगी एक कब गुते वे आटे से एक दम से हेल्दी टेस्टी लचेदार नास्ता, ये नास्ता मैंने बिना प्याज लसुन का बनाए हैं, बहुत ही कम इंडिग्रियंस में बना के तयार करूंगी, आटे से जिसे लचेदार रसिवी बनाने के लिए वीडियो को बिना इसकिप किये एंड तक जरूर देखें, आटे का नास्ता बनाने के लिए मैंने लिए गुते वे आटे का एक डूई, आटा गुते वक्त हम थोड़ा सा नमक डालेते, और मैंने एक बर्तन में पानी बोइल कर लिए इसी पानी में हम आटा को इस तरह से केची से कट कर करके ढालेंगे, फोलता हुआ पानी में इस तरह से कैची से आटा बहुत असानी से कट जाती है इस तरह से हम सारे लुई को काटके बोयल कर लेंगे लम्बा छोटा किसी तरह भी बना सकते हैं इस तरह से काटके बहुत सारा पानी में डाल दिया बोयल हो रही है जब आटे के लुए अच्छे से पक जागी तो यह सारे पानी के उपर तेरने लगेगी आप देख सकते हैं इस तरह से इसी तरह से एक दूम नट तक बोईल कर लेंगे फिर इसे निकालेंगे कटे वे आटे अच्छे से बोईल हो गई है यह देखिए और सब पानी के उपर तेरने लगे अभी से एक इस टेनर में निकाल लेंगे और जो कैची से काटे हैं तो उससे बहुत अच्छी डिजाइन बन गई यह देखिए और इसके उपर से थोड़ा सा थंदा पानी डालेंगे ताकि इसका चिपची पैपन कम हो जाए इस तरह से यह देखिए एकदम से अलग-अलग हो गई है अब पैल लेंगे और इसमें डालेंगे 3 टेबल स्पून मस्टर हो है वैद डरू हो देखिए इसमें डालेंगे फाप टेश्पून जीरा हाफ टेज स्पून मस्टर्ड, हाफ टेबल स्पून ग्रेट किये वे अधरत, दो बारेक चौप किये वे हरी मेंच, आज से दस करी तक्ता, तारे सुझें को अलका भूली हिए, एक बारेक चौप किये वे टमाटा, हाफ टेज स्पून नमक, हाफ टेज स्पून हल्दी पाप, अलका टमाटा को भूलेंगे, कोई सेकेंड के लिए, टमाटा भूल गूले, ये सॉफ्ट प्याव हो गई, अब इस में डालेंगे, आता कर अच्छे, अच्छे कर निक्स ये नास्ता हेल्दी के साथ टेश्टी ही है, इसे साम के नास्ते में जड़पड बनाके बच्छे को दे सकते हैं, बच्छे को बहुत पसंदाएगर ये आते से बने तो ये टेश्टी के साथ हेल्दी भी बाप है, इसमें ज़्यादा मसाला यूचने की है, ये नास्ता बहुत जपट बनके तयार बजाती है आटे के लप्षे को एग मुलत तर अच्छे से बुनेंगे अब हम इसने डाल देंगे वन चथाई टीस्पून गरम मसाला हाफ टीस्पून चाट मसाला इससे टेस्ट बहुत चपटा आती है अच्छे से मिक्स करेंगे इसके ओपर से थोड़ी सी हरी दनिया से गानिशिंग कर देंगे ताकि देखने में सुंदर लगे एक दम से हेल्दी टेस्टी लचेदार नास्ता मेरी बनके तयार है इसे अलका फुलका भूक लगे तो झजट पर बना के खा सकते हैं यह बच्छों को बहुत ही पसंद आएगी, इसे आप साम के नास्ते में या सुबह टिपिन में भी बना के दे सकते हैं, बच्छों के लिए यह बहुत ही हेल्दी है, और आप मेरे चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले आइसे मेरे नए नए रेसिपी के वीडियो आपको मिलेंगे सबसे पहले, थैंक यू